Hello guys, welcome back to my new video. Guys आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि दोस्तों Whatsapp disappearing message kya hai, इसका दोस्तों क्या यूज होता है, इसे हम कैसे यूज कर सकते हैं, इसे अगर हम एक्टिवेट करेंगे तो इससे क्या होगा, इन सभी के बारे में हम आपको इस video में बताएंगे। साथ ही दोस्तों ये यूज़फुल ऑप्शन है या फिर नहीं, ये सारा कुछ बताऊंगा आज की इस video में। सो अगर आप भी Whatsapp disappearing message ke bare me जानना चाहते हो तो इस video को पूरा एंड तक देखना, और अगर आपको यह video अच्छी लगती है तो प्लीज़ यार आप हमारे इस video को हमेशा की तरह लाइक और शेयर करना मत भूलना। चलो video स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ से WhatsApp को ओपन कर लेते हैं और ये देखो दोस्तों यहाँ पे भी disappearing मोड जो है, disappearing message, वो अभी ऑफ है, ठीक है। मैंने ऑन किया था हाँ, लेकिन ऑफ़ कर दिया हूँ। चलो मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ और इससे क्या फ़ायदा होता है, इसका क्या यूज़ है मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले ऑन करने के लिए आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे देखो दोस्तों आई बटन आएगा, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा disappearing message, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करके और ये देखो दोस्तों यहाँ पे मैसेज टाइम आप सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि 90 डेज़, 7 डेज़, 24 हावर्स, इसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों मैंने 24 हावर्स को सिलेक्ट किया है फॉर एग्जांपल, आप जितना भी चाहो वो सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये दोस्तों disappearing message जो है वो दोस्तों ऑन हो चुका है। disappearing message ऑन हो जाएगा तो ये आपका प्रोफाइल के नीचे इस तरीके का ये आ, बना हुआ आ जाएगा टाइमिंग की तरह, ठीक है। तो दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी प्रोफाइल पे देखो छोटा सा टाइमिंग की तरह बन के आ चुका है। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है you turn on disappearing message, all new message will disappear from this chat 24 hours after they are send top to change. दोस्तों इस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आ, जैसे कि आपने disappearing message ऑन कर लिया, ठीक है, उसके बाद आप कुछ चैटिंग कर रहे हो, जैसे कि अभी मैंने हाय कुछ भी यहाँ पे जैसे कि हाय हेलो इस तरीके से मैंने चैटिंग किया, ठीक है। तो दोस्तों ये disappearing message ऑन होने के बाद ये चैटिंग हो रहा है, ठीक है। तो आपने जितना देर सेलेक्ट कर रखा है, जैसे कि मैंने यहाँ पे 24 आवर्स सेलेक्ट कर रखा है, तो दोस्तों मैसेज ये जो जाएगा, ठीक है, उसके 24 आवर्स बाद ये मैसेज खुद ही खुद ही डिलीट हो जाएगा। जैसे कि अभी मैंने चैटिंग किया, फिर बाद में चैटिंग करूँगा, जैसे कि आप इंस्टा पे या फिर फेसबुक पे स्टोरी डालते हो तो वो 24 घंटे के बाद खुद ही ऑटोमेटिक हट जाता है, ठीक है। उसी तरीके से दोस्तों ये जो आपका मैसेज है खुद ही डिलीट हो जाएगा 24 घंटे के बाद। आप जितना भी टाइमिंग सेलेक्ट करोगे, 7 डेज सेलेक्ट करोगे तो 7 डेज़ के बाद वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। मैंने 24 आवर्स सेलेक्ट किया है तो 24 आवर्स के बाद ये जो मैसेज है, ठीक है, ये ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। तो ये disappearing message का फ़ायदा होता है। यहाँ पे देखो मैं बैक आता हूँ, अपना दूसरा व्हाट्सएप ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी दोस्तों जिसने भी disappearing message ऑन किया होगा उसका नाम जो भी आपने सेव किया वो लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ पे इस तरीके से disappearing message, ठीक है। बाकी ये जो चैटिंग है ये यहाँ पे 24 घंटे सेट किया हुआ है, तो 24 घंटे के बाद ये खुद ही डिलीट हो जाएगा। आप जो भी इसके बाद मैसेज वगैरह करते हो ये सब 24 घंटे के बाद डिलीट हो जाएगा। लेकिन वही आप इस तरीके से अगर रिप्लाई करते हो, ठीक है, तो ये दोस्तों ये जो है ये डिलीट नहीं हो पाएगा। तो ये होता है disappearing message का फ़ायदा, जो कि मैंने आपको इस video में बताया है। उम्मीद करता हूँ कि आप सीख गए होंगे कि disappearing message आखिर होता क्या है और इसका यूज क्या है। I hope आपको video अच्छी लगी होगी। video अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार आप हमारे इस video को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना। गाइस इस video में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।